नमस्ते दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स इन हिंदी में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ ऐसे योगासन जिनकी साहिता से आप पूरा दिन फ्रेश फिल करेंगे और एनरजेटिक भी रहेंगे लेकिन ये वीडियो देखने से पहले प्लीज आप मेले चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आप हमारी हर नई वीडियो से अपडेट होते रहें दोस्तों योग एक ऐसी परकिरिया है जिसमें शरीर, मन और आत्मा को एक साथ लाने का काम होता है योग के जरिये आपके शरीर और मश्टिश्क का मिलन होता है योग तनाव कम करने से लेकर बिमारियों को कंट्रोल करने और वजन घटाने से लेकर तुरंट उर्जा परदान करने में सहयक होता है योग की सरल मुद्राय आपको वियायाम के तनाव से बचने और तुरंट एनरजी देने में मदद करती है योग आपको अपने किसी भी काम में सफलता हासिल करने में मदद करता है क्योंकि इससे आप आसानी से अपने विचारों पर ध्यान लगा सकते हैं तो दोस्तों चले जानते हैं कुछ ऐसे ही योगासनों के बारे में बालासन को करने से तनाव कम होता है और तुरंट एनरजी मिलती है इस योग को करने के लिए गुटने के बल जमीन पर बैठ जाएं और शरीर का सारा भाग एडियों पर डाल दे गहरी सांस लेते हुए आगे की और जुके ध्यान रखें कि आपका सीना जांगो को छूना चाहिए अब अपने माते से फर्ष को छूने की कोशिश करें कुछ सेकिंड इस अवस्था में रहें और वापस उसी अवस्था में आ जाएं नमबर दो भुजंगासन भुजंगासन को कोब्रा आसन भी कहते हैं इसे करने के लिए जमीन पर उल्टा लेट जाएं पैर और हिप्स को समान रूप से फैला कर रखें हतेलियों को जमीन पर कंदों के सामने रखें अब शरीर के बागी हिस्से को बिना हिलाय डुलाए चेह ज़रे को बिल्कुल उपर की ओर करें कुछ समय के लिए इस मुद्रा को यूही रखें इस आसन को करने से आप तुरंती एनरजी पा सकते हैं अगर आप बहुत कमजोर महसूस करते हैं तो ताड़ासन आपके लिए बहुत फाइदेवन साबित हो सकता है इसको करने से तुरंत एनरजी पाने में मदद मिलती है इसे करने के लिए जमीन पर सीधे खड़े हो जाएं दोनों पेरों पर अपने शरीर का वजन समान रखें इसके बाद दोनों हतेलियों की उंगलियों को मिला कर सिर के उपर ले जाएं हतेलिया सीधी रखें फिर सांस भरते हुए अपने हाथों को उपर की और खीचिए इसके साथ ही पैरों की एडिको भी ऊपर उठाए और पैरों की उंगलियों पर शरीर का संतुलन बनाए रखे इस इस्तिती में कुछ देर रहे नंबर चार वकरासन कमर की चर्वी दूर करने के साथ साथ वकरासन तुरंट एनर्जी भी देता है इसे करने के लिए धन्डशन की इसथिती में बैट जाए अब दाय पेर को मोड़ कर बाई जांग के पास गुटने से सथा कर रखे ध्यान रहे कि आपका बाया पेर सीधा रहे बाए हाथ को दाए पैर एवं पेट को बीच से लाकर दाए पैर के पंजे के पास टिकाए दाए हाथ को कमर के पीछे भूमी पर सीधा रखे गर्दन को गुमा कर दाई और मोड कर देखे लेकिन बाए पैर कमर और दाए हाथ सीधे रहेंगे वीर भद्रासन से सरीर को मजबूती और एनरजी तुरंत मिलती है इसे करने के लिए सीधे खड़े हो जाए और दोनों पैरों के बीच में दूरी रखे सास खीचते हुए दोनों हाथों को दोनों दिशाओं में अपने कंदों के सामानतर फैलाए अब गर्दन दाई दिशा में ले जाए और दाई गुटने को मोड़े कम से कम 45 डिगरी का कौन गुटने से बनना चाहिए अपने हाथों को नमस्ते का अकार देते हुए उपर की ओर रखे अब सास छोड़ते हुए दोनों हाथों को नीचे लाए थोड़ी देर इस मुद्रा में रहे और दोबारा इसी क्रिया को करे तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे योगासन जिनसे आप पूरा दिन एनरजेटिक और फ्रेश महसूस करेंगे दोस्तों आपको हमारे वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट जरूर करे हम नई नई और बहतर जानकारी आप तक पहुँचाते रहे इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तथा वीडियो को अधिक से अधिक लाइक वे शेयर करना ना भूले धन्यवाद